अस्सलाम वालेकुम। तो आज की इस वीडियो में तुम्हें प्रो टिप्स शेयर करूंगा online teaching के बारे में, जो कि तुम्हारे करियर को एक किक स्टार्ट दे सकता है। तो नंबर वन पे जो टिप है उसका नाम है टीच ऑन मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स। तो अगर तुम एक ऑनलाइन टीचर हो और सिर्फ एक ही ऑनलाइन टीचिंग प्लेटफॉर्म पर अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो तो मैं तुम्हें ये रिकमेंड करूंगा कि तुम मल्टीपल टीचिंग प्लेटफॉर्म्स पर अपने अकाउंट बनाओ और मल्टीपल टीचिंग प्लेटफॉर्म से ही अपने लिए स्टूडेंट्स फाइंड करो, क्योंकि अगर तुम सिर्फ एक ही टीचिंग प्लेटफॉर्म पर काम करोगे तो तुम्हें तुम्हारे जो स्टूडेंट्स होंगे वो सिर्फ एक लिमिटेड प्लेटफॉर्म से ही आएंगे, जिनमें से तुम्हें कुछ ही स्टूडेंट्स मिल सकते हैं। लेकिन अगर तुम डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पर अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करते हो, एक तो तुम्हारा वर्क एक्सपीरियंस वो ज़्यादा इंक्रीज होगा और दूसरा तुम्हें ज़्यादा स्टूडेंट्स मिल सकते हैं जिनसे तुम्हें ज़्यादा रेवेन्यू भी मिल सकता है। नंबर टू टिप ये है कि तुम एक ग्रेट इंट्रोडक्शनल वीडियो बनाओ। अब यह है कि मोस्टली ऑनलाइन टीचिंग प्लेटफॉर्म्स में उनकी एक रिक्वायरमेंट होती है कि अकाउंट बनाते वक्त टीचर को एक इंट्रोडक्शन वीडियो भी अपलोड करनी पड़ती है। इंट्रोडक्शन वीडियो का फायदा ये होता है कि मोस्टली स्टूडेंट जब वो तुम्हारी सिर्फ वीडियो ही देखेंगे और उस हिसाब से उन्हें आइडिया हो जाएगा कि तुम किस टाइप के टीचर और किस टाइप की सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हो। और एक अच्छी इंट्रोडक्शन वीडियो क्रिएट करने के लिए तुम सिंपली यूट्यूब से भी हेल्प ले सकते हो। यूट्यूब में तुमने टीचर इंट्रो वीडियोस अगर यही टाइप करो तो तुम्हें काफ़ी ज़्यादा ऐसी वीडियोस मिल जाती हैं जिनमें से तुम आइडिया ले सकते हो कि किस टाइप का इंट्रोडक्शन वीडियो होनी चाहिए। और तुमने सेम वही जो वीडियो में बताया जाएगा वही चीज़ अपनी वीडियो में नहीं बोलनी, बल्कि और उन वीडियोस को देखने के बाद अपने लिए एक अच्छी और ग्रेट इंट्रोडक्शन वीडियो क्रिएट करो। नंबर थ्री पे जो टिप है वो है कि वर्क टू रिटेन स्टूडेंट्स, मतलब कि online teaching भी हर किसी दूसरे बिजनेस की तरह ही है। यहाँ पर तुम्हें पैसे मिलते हैं, तुम्हारे पास जो स्टूडेंट्स होते हैं वो कुछ पुराने स्टूडेंट्स ही तुम्हारे दोबारा तुम्हारी सर्विसेज बाय करते हैं या फिर तुम्हें कुछ नए स्टूडेंट्स मिल जाते हैं। तो अगर तुम मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स पर काम करते हो तो तुम्हें काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स भी मिलते रहेंगे और दूसरा मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स पर काम करने से और तुम्हें नए स्टूडेंट्स मिलने के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाते हैं। और दूसरा तुम खुद भी इन मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स पर काम करते हो ताकि तुम्हें ज़्यादा स्टूडेंट्स मिले। और जब तुम्हारे पास ज़्यादा स्टूडेंट्स आ जाएं तो उन्हें तुमने सेम क्वालिटी के साथ ही गाइड करना है, टीच करना है। ये नहीं कि अगर तुम्हारे पास ज़्यादा स्टूडेंट है तो तुम अपने टीचिंग क्वालिटी को जो है वो थोड़ा लो कर दो, क्योंकि अगर तुम अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड करोगे अपने स्टूडेंट को तो तुम्हारे स्टूडेंट्स भी तुम्हारे साथ स्टिक रहेंगे और वो बार बार तुम्हारी सर्विसेज या तुम्हारे लेसन्स या तुम्हारे पैकेजेस बाय करेंगे। नंबर फोर टिप ये है लर्न अबाउट स्टूडेंट एग्जाम्स। कई स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं वो सिर्फ इन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर आते ही इसलिए हैं कि उनके एग्जाम्स होने वाले होते हैं और वो सिर्फ अपने एग्जाम्स की तैयारी के लिए इन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर आते हैं। तो तुम्हें जो भी तुम सब्जेक्ट पढ़ा रहे हो तुम्हें उसके बारे में पूरी नॉलेज होनी चाहिए कि उस सब्जेक्ट के फाइनल एग्जाम्स कब होते हैं और स्टूडेंट्स को फाइनल एग्जाम्स के लिए किन किन चीज़ों की हेल्प हो सकती है, और तुम्हें उसी के मुताबिक अपने स्टूडेंट्स को गाइड करना होगा और अपने स्टूडेंट्स को हेल्प करनी होगी ताकि वो अपने फाइनल एग्जाम्स पास कर सके। अगर तुम अपने सब्जेक्ट्स के रिलेटेड अप टू डेट रहोगे तो तुम्हारा एक अच्छा प्रोफाइल बिल्डअप हो सकता है इन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर, जिससे तुम्हें ज़्यादा स्टूडेंट्स और ज़्यादा अर्निंग मिल सकती है। नंबर फाइव पे जो टिप है वो है प्रिपेयर एंगेजिंग लेसन। तो ये मेक श्योर करने के लिए कि तुम्हारे लेसन्स हमेशा इंटरेस्टिंग, इन्फॉर्मेटिव और एंगेजिंग हो, इसके लिए मैं तुम्हें यह रिकमेंड करूंगा कि तुम जो भी लेसन क्रिएट कर रहे हो उस पर थोड़ा सा ज़्यादा टाइम दो। नंबर सिक्स पे है कि create a policy for absent students. Online platforms पर अक्सर ये भी होता है कि कुछ लोग तुम्हारी सर्विसेज बाय कर लेते हैं लेकिन वो फिर प्रेजेंट नहीं होते तुम्हारी क्लास में, जिसके बाद वो जो है अपने फंड्स को रिफंड करने के लिए तुमसे रिक्वेस्ट करते हैं। तो अगर तुम एक नो रिफंड पॉलिसी क्रिएट कर लो इन स्टूडेंट्स के लिए, उससे भी तुम्हारे पैसे बच सकते हैं। लेकिन अगर स्टूडेंट के पास एक रीजनेबल एक्सप्लेनेशन हो तो उनका जो रिफंड अगर वो कहें तो उनको रिफंड तुम कर देना, क्योंकि वो दोबारा उसको जब भी ज़रूरत पड़ेगी तो वो दोबारा तुम्हारे पास ही आएगा और वो तुम्हारी ही सर्विसेज बाय करेगा। इससे तुम्हें उन स्टूडेंट्स के साथ एक अच्छा रिलेशनशिप भी बिल्ड हो सकता है, जिसके बाद वो लॉन्ग टर्म के लिए तुम्हारे कस्टमर बन सकते हैं। नंबर सेवन पे है beware of back to back lessons. अब online teaching कभी कभार टायरिंग और बैक टू बैक लेसन्स की वजह से तुम्हारी हेल्थ पर भी काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट करती है। तो इसके लिए तुमने इसके लिए मैं तुम्हें यह रिकमेंड करूंगा कि अपने टीचिंग स्केड्यूल को बैक टू बैक ना बनाओ, बल्कि अपने टीचिंग स्केड्यूल में कुछ ब्रेक टाइम भी रखा करो। जैसे अगर दिन में तुम्हारी पांच क्लासें हैं तो तुम बैक टू बैक पांचों क्लासों को पहली एक क्लास एक घंटे के बाद फौरन ही दूसरी और तीसरी, इस तरह से तुमने अपने टीचिंग स्केड्यूल को अरेंज नहीं करना, बल्कि हर एक लेसन के बाद या हर एक क्लास के बाद तुमने कुछ टाइम जो है वो ऑफ रखना है, कुछ टाइम के लिए ब्रेक लेनी है, उसके बाद तुमने दोबारा अपना नेक्स्ट लेसन स्टार्ट करना है। इससे तुम्हारी हेल्थ पर भी इतना ज़्यादा अफेक्ट नहीं पड़ता। नंबर एट पे जो टिप है वो है इन्वेस्ट इन योर गियर। एक अच्छा और सक्सेसफुल online teaching करियर के लिए तुम्हें एक कंप्यूटर और अच्छे इंटरनेट कनेक्शन पर रिलाई करना पड़ता है, और अगर तुम्हारा वाईफाई अच्छा है तो तुम्हें वीडियो कॉल्स पर एक क्लियर कनेक्शन मेंटेन होने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प होती है। अगर तुम कुछ अर्न कर रहे हो तो अपने जो भी गियर्स हैं तुम्हारे पास, जैसे कि तुम्हारा कंप्यूटर हो गया, मोबाइल फ़ोन या फिर जो भी तुम इंटरनेट यूज़ करते हो या माइक्रोफोन या हेडफोन्स वगैरह, तो मैं तुम्हें यही रिकमेंड करूंगा कि उन पर भी इन्वेस्ट किया करो। जितने अच्छी क्वालिटी की तुम्हारे पास गियर्स होंगे उतना ही तुम्हारा स्टूडेंट के साथ एक अच्छा कनेक्शन बिल्ड हो सकेगा। नंबर नाइन पे जो टिप है वो है start saving for an emergency fund. अब इन ऑनलाइन टीचिंग प्लेटफॉर्म्स पर यह होता है कि अगर तो तुम्हें स्टूडेंट्स मिलते रहें तो ये प्लेटफॉर्म्स भी तुम्हारे अकाउंट्स को या प्रोफाइल्स को नए स्टूडेंट्स को शो करते रहते हैं, जिनमें से काफ़ी ज़्यादा लोग जो न्यू स्टूडेंट्स होते हैं वो भी तुम्हारा पैकेज या लेसन बाय कर लेते हैं। लेकिन अगर तुम्हें स्टूडेंट्स नहीं मिलते तो तुम्हें एक इमरजेंसी फंड के लिए अपनी जो भी अर्निंग होगी उनमें से कुछ पैसे जो होंगे वो इमरजेंसी फंड के लिए भी सेव करने होंगे। हो सकता है तुम्हें कहीं और ज़रूरत पड़ जाए तो इसके लिए भी तुम्हें उन्हीं इमरजेंसी फंड में से अपने लिए पैसे यूज़ करने होंगे। और अगर तुम्हें स्टूडेंट्स नहीं मिल रहे तो तुम इन्हीं इमरजेंसी फंड को यूज़ करते हुए अपने प्रोफाइल की प्रमोशन कर सकते हो, जिससे तुम्हें काफ़ी ज़्यादा न्यू स्टूडेंट्स मिल जाते हैं। नंबर टेन पे जो टिप है वो है अंडरस्टैंड द पेमेंट सिस्टम। अब कई दफ़ा होता है कि इन ऑनलाइन टीचिंग प्लेटफॉर्म पर डिफरेंट पेमेंट पॉलिसीज वर्क करती हैं। कुछ प्लेटफॉर्म तुम्हें मंथली बेसिस पर पे करते हैं, कुछ वीकली बेसिस पर और कुछ जैसे ही तुम्हारा एक लेसन खत्म हुआ फ़ौरन ही तुम्हें तुम्हारी अर्निंग मिल जाती है। इसके लिए तुम्हें हर प्लेटफॉर्म का जो भी पेमेंट सिस्टम है उसको अच्छे से समझना चाहिए और तुम्हें पता होना चाहिए कि तुम्हें कब तुम्हारी अर्निंग मिलेगी और तुम्हें और तुम्हें कितना बजट पर लेसन या पर पैकेज के थ्रू मिल रहा है। तो ये कुछ टिप्स थी जो कि तुम्हें एक successful online teaching career build करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं। और अगर तुम न्यू हो और online teaching के रिलेटेड हर चीज़ जानना चाहते हो कि online teaching क्या है, ये कैसे काम करता है और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है और कौन कौन से प्लेटफॉर्म्स जो हैं वो online teaching के लिए पाकिस्तानियों के लिए बेस्ट हैं, तो ये वाली वीडियो देखो। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.